हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पिछले वीडियो में हमने आप सभी को सरल समीकरण यानी एक अज्ञात राशि वाला समीकरण को हल करना सिखाया था। इस वीडियो में कुछ और सवाल उसी तरीके के हम सिखाएँगे। यहाँ पर देखिए, पहला सवाल हमारा है थ्री एक्स बराबर टू एक्स प्लस फोर। तो समीकरण हल करने का मतलब होता है अज्ञात राशि का मान ज्ञात करना। यहाँ पर यक्स हमारा अज्ञात राशि है बाएँ पक्ष में और दाहिने पक्ष में भी यहाँ पर अज्ञात राशि यक्स है। तो जब एक अज्ञात राशि रहती है तब उसको हम सरल समीकरण या रेखीय समीकरण एक अज्ञात राशि का कहते हैं। तो ऐसे समीकरण को सॉल्व करने के लिए हम अज्ञात राशि को एक पक्ष में करते हैं, यानी बाएँ पक्ष में। तो ये रहा हमारा पहला सवाल, थ्री एक्स बराबर टू एक्स प्लस फोर। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम अज्ञात राशि यहाँ पर यक्स है तो इसको बाएँ पक्ष में ले जाएँगे। तो कोई भी संख्या या राशि अगर एक पक्ष से दूसरे पक्ष में ले जाते हैं तो उसका चिन्ह बदल जाता है। यहाँ पर इसका धन चिन्ह है, जब उसको बाएँ पक्ष में ले जाएँगे तो चिन्ह बदल जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा three x minus two x बराबर चार। अब यहाँ पर ये राशियाँ एक ही हैं इसलिए इनको घटा लेंगे तो तीन एक्स में से जब दो एक्स घटाएँगे तो एक एक्स बचेगा, यानी एक्स बचेगा, एक्स बराबर चार। यही उस दिए गए समीकरण का हल होगा, यही हमारा आंसर है। अब ये पहला सवाल सॉल्व हो गया। अब अगर जांच करना हो उत्तर की तो बायां पक्ष दाएं पक्ष के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ x का मान चार आया है तो तीन गुणे चार करेंगे तो इधर बाएं पक्ष में हमारा बारह आ जा रहा है और दाहिने पक्ष में देख रहे हैं चार का गुणा जब दो में करेंगे, चार दूनी आठ, चार बारह, तो इस तरीके से बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, अतः हमारा सवाल सही है। अब आइए दूसरा सवाल देखते हैं। ये रहा हमारा दूसरा सवाल कि x upon two plus x upon three बराबर पाँच। इस तरीके के अगर समीकरण दिए गए हों तो उनको हल करने के लिए हम सबसे पहले इनके जो हर हैं इनका एच सी एफ लेते हैं, यानी महत्तम समापवर्तक, L C M, sorry L C M लेते हैं। तो दो और तीन का एल सी एम छः होगा, तो छः से इसमें हम गुणा कर देंगे, दोनों पक्षों में छः से जब गुणा कर देंगे तो यहाँ पर छः गुणे दो बट एक्स बटे दो आया धन, यहाँ पर भी छः गुणे एक्स बटे तीन बराबर इधर भी पाँच में छः से गुणा कर देंगे। अब यहाँ पर इसको सरल कर देंगे, दो से काट देंगे, दो तिहाई छः इधर हो गया और यहाँ भी तीन दूनी छः दो। अब यहाँ तीन यक्स धन दो यक्स, तीन यक्स ये हो गया धन दो यक्स, बराबर पाँच में छः से गुणा कर देंगे तो तीस आ गया। अब ये सजातीय हैं पद हैं, इनको हम जोड़ लेंगे, तीन दो पाँच एक्स हो जाएगा, पाँच एक्स बराबर तीस। अब यहाँ पर पाँच का बाएं पक्ष में गुणा किया गया है तो दाहिने पक्ष में ले जाएंगे तो भाग हो जाएगा, या ऐसे भी कह सकते हैं कि दोनों पक्षों में पाँच से भाग देने पर, तो इधर यक्स हो जाएगा, यक्स बराबर तीस बटे पाँच। अब यहाँ इसको काट देंगे, पाँच छः तीस, यानी यक्स बराबर छः आ गया, यही हमारा आंसर होगा। यक्स का मान छः आ गया, यही हमारा आंसर होगा। अब उत्तर की जांच के लिए यक्स के स्थान पर छः लिख दें हम। यहाँ पर जब छः लिखेंगे तो दो तिहाई छः तीन यहाँ आएगा और यहाँ पर दो आएगा, तीन में दो जोड़ेंगे पाँच आएगा, अर्थात बायां पक्ष बराबर दाहिने पक्ष के, इसलिए हमारा आंसर सही है। अब आइए तीसरा सवाल देखते हैं। ये रहा हमारा तीसरा सवाल। इसमें दिया है कि three x plus two, three x plus two upon three बराबर two x plus five upon six. तो इस तरीके के जब सवाल दिए गए हों, बायां पक्ष दिया गया हो और दाहिना पक्ष दिया गया हो, तो हम इन दोनों का एलसीएम लेते हैं। तीन और छः का एलसीएम छः होगा, तो छः में गुणा इससे करेंगे, छः का गुणा इसमें भी कर देंगे। तो यहाँ पर छः थ्री एक्स प्लस टू हो गया, छः गुणे और नीचे तीन है, इधर हमने छः से गुणा कर दिया, इधर भी छः से गुणा करेंगे, two x plus five upon six, यहाँ हम छः से गुणा कर दे रहे हैं। तो दोनों पक्षों में अगर ऐसा दिया गया हो तो इनके एलसीएम से गुणा कर देते हैं, जो संख्याएं हर में दी रहती हैं। अब यहाँ पर इसको काट देंगे, तीन दूनी छः हो गया, अब छः से छः कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर इसका गुणा कर देंगे, क्योंकि कोष्ठक के अंदर की संख्या है, कोष्ठक के बाहर की संख्या है, इधर कोई चिन्ह नहीं, गुणा माना जाता है। तो गुणा कर देंगे, दो तिहाई छः एक्स धन दो दूनी चार बराबर इधर हो गया हमारा टू एक्स प्लस फाइव। अब यहाँ इधर पक्षांतर कर लेंगे, छः एक्स में से दो एक्स जब घटाएंगे तो चार एक्स हो गया हमारा। हम जानते हैं कि अज्ञात राशि को हम बाएं पक्ष में ही लाते हैं, तो six x minus two x. अब यहाँ ये चार अचर पद है, इसको हम दाहिने पक्ष में जब ले जाएंगे तो ये ऋण हो जाएगा, क्योंकि यह इधर धन है तो इधर ऋण हो गया। अब यहाँ पर आगे छः एक्स ऋण दो एक्स, ये सजातीय पद हैं इसलिए इनको घटाएंगे, तो छः में से दो घटाएंगे तो चार एक्स हो गया। चार एक्स बराबर इधर आ गया, पाँच में से चार घटाएंगे तो एक आ गया।
अब यहाँ पर देख रहे हैं समीकरण के बाएँ पक्ष में चार से गुणा किया गया है तो दाहिने पक्ष में ले जाएँगे तो चार से भाग दे देंगे। तो चार से जब भाग दे देंगे तो इधर एक्स बचेगा, इधर एक बटे चार होगा। अब यही हमारा आंसर आ जाएगा। अर्थात x बराबर एक बटे चार जो दिया गया समीकरण है, three x plus two upon three बराबर two x plus five upon six इसका हल होगा। अब आइए चौथा सवाल हम देख लेते हैं। ये चौथा सवाल हमारा जो दिया गया है, यहाँ पर चौथा सवाल है x three upon four x, three upon four x plus seven upon twelve x बराबर चार। अब यहाँ देख रहे हैं चार और बारह के हर हैं तो इनका हम एलसीएम ले लेंगे। चार बारह का एलसीएम बारह होता है तो बारह से दोनों पक्षों में हम जब गुणा कर देंगे तो इधर हो जाएगा बारह गुणे तीन बटे चार एक्स धन बारह गुणे सात बटे बारह एक्स इधर हो गया बराबर बारह चार गुणे बारह, यानी दोनों पक्षों में हमने बारह से गुणा कर दिया। अब यहाँ पर इसको काट सकते हैं, चार एकम चार, चार तिहाई बारह, इधर भी बारह से बारह कैंसिल हो जाएगा। अब ये हो गया हमारा तीन तिहाई नौ एक्स, नौ एक्स धन इधर हो गया सात एक्स, और इधर बारह चौके अड़तालीस हो जाएगा हमारा। अब इसको आगे हम जोड़ लेते हैं क्योंकि ये सजातीय पद हैं, तो नौ सात जोड़ेंगे तो सोलह एक्स बराबर आ गया अड़तालीस। अब यहाँ देख रहे हैं कि समीकरण के बाएं पक्ष में संख्या सोलह से गुणा किया गया है, तो x का मान निकालने के लिए हम दोनों पक्षों में सोलह से भाग दे देंगे। तो इधर जब भाग देंगे तो सोलह एक्स बटे सोलह बराबर अड़तालीस बटे सोलह हो जाएगा। इधर कैंसिल हो गया और हमारा आ गया यहाँ पर यक्स, यक्स बराबर सोलह किन सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, तीन हो जाएगा। यक्स का मान तीन आ गया, यही हमारा आंसर होगा। अर्थात दिया गया जो समीकरण है three upon four x plus seven upon twelve x बराबर फोर, इसमें यक्स के स्थान पर हम तीन लिख करके उत्तर की जांच भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा तीन तिहाई नौ बटे चार धन, अब यहाँ पर हम तीन लिखेंगे तो तीन चौके बारह, सात बटे चार, तो नौ बटे चार धन सात बटे चार, सोलह बटे चार होगा, सोलह बटे चार अर्थात चार, इधर भी चार है इधर भी चार आ जाएगा, अर्थात हमारा आंसर सही है। तो इस तरीके से हमने आज आप सभी को संक्षेप में सरल समीकरण यानी एक अज्ञात राशि वाले समीकरण को हल कर सिखाने का प्रयास किया। आशा करता हूं कि सभी सवाल आप समझ गए होंगे और इस तरीके के और सवाल सॉल्व कर लेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।